Good morning all of you. बच्चों, हम पाठ पढ़ रहे थे चंपा काले काले अक्षर नहीं चीन्हती, और जिसके कवि हैं त्रिलोचन जी। आगे कहते हैं कवि जो हैं, चंपा कहती है, तुम कागद को गोदा करते हो दिन भर, क्या यह काम बहुत अच्छा है? यह सुनकर मैं हंस देता हूँ। फिर चंपा चुप हो जाती है। उस दिन चंपा आई, मैंने कहा कि चंपा तुम भी पढ़ लो, हारे गाढ़े काम सरेगा। गांधी बाबा की इच्छा है सब जन पढ़ना लिखना सीखे। चंपा ने यह कहा कि मैं तो नहीं पढ़ूंगी, तुम तो कहते थे गांधी बाबा अच्छे हैं, वे पढ़ने लिखने की कैसी बातें कहेंगे, मैं तो नहीं पढ़ूंगी। यहाँ पर कवि जो है साक्षरता के महत्व से अनजान चंपा नामक जो ग्वाल बाला है उसका चित्रण करते हुए कहते हैं, कवि कहता है कि चंपा निरक्षर है, चंपा जो है निरक्षर है, उसका काले अक्षरों से कोई संबंध नहीं है। अतः वह लेखक को शिकायत भरे स्वर में कहती है कि तुम दिन भर कागज ही गोदा करते हो, दिन भर तुम दिन भर कागज़ों पर लिखा पढ़ाई करते रहते हो, क्या यह काम बहुत अच्छा माना जाता है? क्या यह काम बहुत अच्छा है? मैं तो ऐसा नहीं समझती। इस पर लेखक जो है हंस देता है और हंसने के बाद चंपा जो है चुप हो जाती है। एक दिन चंपा लेखक के पास आई और लेखक के पास आकर उससे कहा, तुम पढ़ना लिखना। जब लेखक के पास आई तो लेखक ने उनसे कहा, तुम पढ़ना लिखना सीख लो, इससे मुसीबत के समय तुम्हें सहायता मिलेगी, मुसीबत के समय तुम्हारे काम आएगा। महात्मा गांधी जी भी यही कहा करते हैं, महात्मा गांधी जी की भी यही इच्छा है कि सभी व्यक्ति पढ़ना लिखना सीख लें। कवि के इस आग्रह पर, कवि के इस ऐसे बात कहने पर चंपा सरल स्वाभाविकता से उत्तर देती है और कहती है कि मैं तो नहीं पढ़ूंगी, मैं तो नहीं पढ़ूंगी। तुम तो कहते थे कि महात्मा गांधी बहुत अच्छे मनुष्य हैं, तो फिर वे पढ़ने लिखने की बात क्यों करते हैं? अगर करते हैं तो वे अच्छे कैसे हैं? महात्मा गांधी अच्छे इसलिए नहीं है क्योंकि वो पढ़ने लिखने की बात करते हैं। निरक्षर चंपा जो है यह बात कहती है, मैं तो पढ़ाई लिखाई को अच्छा नहीं मानती, इसलिए मैं नहीं पढ़ूंगी, इसलिए मैं नहीं पढ़ूंगी, ऐसा चंपा जो है लेखक से कहने लगता है, लगती है। पढ़ाई लिखाई को बिल्कुल भी अच्छा नहीं मानते। तुम तो कहते थे गांधी बाबा अच्छे हैं, वे पढ़ने लिखने की कैसे बात कहेंगे, मैं तो नहीं पढ़ूंगी। कहते हैं कि लेखक से बात कहती चंपा कि तुम तो गांधी बाबा को अच्छे हैं कहते हो, लेकिन गांधी बाबा जो है पढ़ाई लिखाई की बात कैसे कहेंगे, क्योंकि अच्छे लोग जो है पढ़ाई लिखाई की बात नहीं करते हैं। और आगे यह भी बात कहती चंपा जो है कि वे पढ़ने लिखने को कैसे बात कहेंगे, गांधी जी पढ़ाई लिखाई की बात कैसे कहेंगे, मैं तो नहीं पढ़ूंगी। साफ साफ चंपा जो है पढ़ाई लिखाई से इनकार कर देती है कि मैं कदापि पढ़ाई लिखाई नहीं करूँगी। तो बच्चों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।